Hello guys, welcome to our tech channel Pyrosoft. I hope you all are well. So आज के इस सेशन में हम बात करेंगे स्विच और केस स्टेटमेंट की, ठीक है। तो स्विच और स्टेट के केस स्टेटमेंट सबसे पहले कैसे काम करता है वो जानते हैं। तो जब हम यूज़र यूज़र के पास से कोई भी वैल्यू इनपुट कराते हैं और उसके अनुसार हम जब कुछ भी प्रिंट कराना चाहते हो तो बेसिकली स्विच और केस स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं, ठीक है। एग्जांपल के तौर पे कैलसी बनाने में, कैलसी बनाने के लिए, ठीक है। तो आज हम वही कैलसी बना के देखेंगे कि स्विच और केस स्टेटमेंट का कैसे यूज़ कर सकते हैं इन java, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम स्कैनर क्लास का एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। सिस्टम डॉट इन, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बना लिया है। अगर आपको ये नहीं आता है तो मेरी पिछली वीडियो में जाके देख लीजिए कि स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट क्यों बनाते हैं, कैसे बनाते हैं और उसको कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। तो अभी हम एक स्टेटमेंट प्रिंट करते हैं कि enter value sorry value of a, उसको हम ए में प्रिंट कराते हैं, ठीक है। एस डॉट नेक्स्ट इंट, और उसके बाद एक दूसरा स्टेटमेंट प्रिंट करते हैं जिसके अंदर हम ऑपरेटर इनपुट करेंगे, ठीक है। एंटर ऑपरेटर, ओके चलेगा, चलो कोई भी नहीं, थोड़ी घनी ग्रामर मिस्टेक है। Integer o equal to S dot, यहाँ पर हम नेक्स्ट, यहाँ पर हमें प्रिंट कराना पड़ेगा नेक्स्ट सिंपली, ठीक है। यहाँ पर हमें स्ट्रिंग करना पड़ेगा, और उसके बाद हम दूसरी वैल्यू इनपुट करेंगे, enter value of p in oh sorry integer b equal to s dot next int int, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, सिंपली switch statement का यूज़ करेंगे। स्विच, तो स्विच के अंदर हम क्या डालेंगे, तो कि हम अपने ऑपरेटर के बेस पर केस डिफाइन करेंगे। इसलिए हम जो हमारा जो ऑपरेटर जो हमने ओ में स्टोर कराया था, तो यहाँ पे सिंपली उसी वेरिएबल का यूज़ करेंगे, करली ब्रेसिस। अब हम यहाँ पर अपना केस लिखेंगे, तो सिंपली केस, फिर हम अभी यहाँ पर कैरेक्टर लिखने वाले हैं, इसलिए हमें सिंगल कोट का यूज़ करना पड़ेगा। यदि यहाँ पर आप इंटीजर का प्रयोग करते हैं तो आप सिंपली ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, विदाउट सिंगल कोट। पर हम यहाँ पर कैरेक्टर का यूज़ करने वाले हैं, इसलिए हम यहाँ पर स्ट्रिंग वाला सिंगल कोट का यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले आएगा प्लस, एक मिनट, यहाँ पर डबल कोट का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। System dot out dot println sum is plus a plus b, break. या ब्रेक क्यों लिखा है ये आगे मैं आपको बताऊंगा कि ये ब्रेक किस काम का आता है, ठीक है। अब हम दूसरा केस लिखते हैं जिसमें लिखेंगे माइनस। अभी हम यहाँ पर ये कॉपी कर लेते हैं पर पेस्ट, सब सब्ट्रैक्शन का सब और यहाँ पर माइनस, ठीक है, सिंपली ब्रेक। अब यहाँ पर केस थ्री आएगा मल्टीप्लाई, यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई और उसको ब्रेक करेंगे। और हमारा तीसरा केस, चौथा केस लास्ट होगा डिवीजन।
Plus A divide by B. अब यहाँ पर हम ब्रेक करेंगे, ठीक है। तो हमने मोस्टली कंप्लीट कर लिया है। अभी हम यहाँ इसको रन करके देखते हैं। सबसे पहले ए की वैल्यू टेन, फिर ऑपरेटर प्लस, फिर बी की वैल्यू टेन ही डालते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आ गया सम इज़ ट्वेंटी. तो बेसिकली यहाँ पर क्या हुआ कि हमने जो ए की वैल्यू पुट की थी वो ए में आ गई, ऑपरेटर का जो हमने प्लस साइन पुट किया था वो ओ में स्टोर हो गया, और जो हमने बी की वैल्यू पुट की थी वो बी में स्टोर हो गई, ठीक है। तो बेसिकली हम यहाँ पर ऑपरेटर के बेस पे डिसाइड करते हैं कि कौन सा ऑपरेशन हमें करवाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम स्विच केस का यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके अंदर हमने जो ऑपरेटर का जो इनपुट मंगाया था वो यहाँ पर हमने सिंपली इंस्टॉल कर दिया है, ठीक है, यानी कि पुट कर दिया है। अब इसमें बहुत सारे केस है, ठीक है, जैसे कि केस वन है प्लस, केस टू है माइनस, केस थ्री है मल्टीप्लाई, केस फोर है डिवाइड बाई, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या हुआ कि हमने जो ऑपरेटर को ओ यानी कि ओ में प्लस स्टोर करवाया था तो यहाँ पर आएगा वो प्लस दिखाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो प्लस आएगा तो वो इस इस केस के अंदर जाएगा, ठीक है। ये कॉलन है और कॉलन के बाद उसकी बॉडी स्टार्ट होती है, ठीक है। तो ये आ, इसी केस में जाएगा। अब इस केस में जो भी स्टेटमेंट हमने प्रिंट जो भी स्टेटमेंट हमने लिखा है वो एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है, और फिर उसको ब्रेक कर देगा। ब्रेक यानी कि ये जो पूरा का पूरा स्विच का स्विच का जो लूप है उसमें से बाहर निकल जाएगा। यदि हम यहाँ पर ब्रेक नहीं करते हैं, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर रहने देते, यहाँ पर अभी कट निकाल देते और फिर रन करके देखते हैं कि क्या होता है। सबसे पहले टेन, फिर प्लस और फिर से टेन। तो यहाँ पर देखिए हमने सिर्फ प्लस ऑपरेटर को ही चुना है क्योंकि हमें सिर्फ उसका एडिशन ही करवाना है, पर हमें यहाँ पर सब्ट्रैक्शन भी मिल गया है, ठीक है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर हमने ब्रेक नहीं किया हुआ है। यदि आप ब्रेक करते हो तो यहाँ पर ए जो सिंटेक्स है यानी कि ये जो स्टेटमेंट है ये एग्जीक्यूट होने के बाद उस उस लूप में से बाहर चला जाएगा, यानी कि ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। पर यहाँ हमने यहाँ पर ब्रेक नहीं किया हुआ है इसलिए वो आगे बढ़ा और आगे का स्टेटमेंट भी प्रिंट करवा दिया, ठीक है। अब यहाँ पर हम सारे ब्रेक हटा देते हैं तो वो सारे के सारे एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। हम यहाँ पर किसी एक कोई भी एक कैरेक्टर डालेंगे तो भी हम यहाँ पर सारे के सारे प्रिंट करके प्रिंट होके मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर मैंने लास्ट कैरेक्टर डाल दिया, ठीक है, डिवाइड बाय टेन।
तो यहाँ पर देखिए ये डिवीज़न इज़ वन आ गया। क्यों? क्योंकि ये यहाँ पर हमने सिर्फ डिवीज़न को ही कॉल किया था, तो इसके बाद कुछ भी नहीं था, ठीक है, उसके बाद कुछ भी नहीं था, इसीलिए कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ। पर जब भी हम प्लस का ऑपरेटर यूज़ करेंगे उसके बाद ब्रेक नहीं होगा, तो उसके बाद का ऑपरेटर, उसके बाद का जो स्टेटमेंट होगा वो एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। अ, फिर से एक बार चेक करते हैं, टेन प्लस और टेन, ये देखिए दोनों चारों के चारों प्रिंट हो गए, ठीक है। तो इसी इसीलिए हमें ब्रेक कीवर्ड का यूज़ करना पड़ता है। आई होप कि आपको पता चल गया होगा कि ब्रेक कीवर्ड का यूज़ किस लिए करना पड़ता है। उसके जैसा ही एक आता है कंटिन्यूस, वो हम आगे जाके देखेंगे। स्विच के स्टेटमेंट में स्विच और केस के अलावा एक और भी कीवर्ड आता है जो कि है डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट के अंदर क्या आता है कि यदि आपके यदि आपने जो ऑपरेटर है वो प्लस माइनस मल्टीप्लाई और डिवीज़न के अलावा और कुछ भी और कोई भी डाल दिया होगा तो जो हमें एरर शो करवानी होती है वो हम सिंपली डिफ़ॉल्ट के डिफ़ॉल्ट कीवर्ड से करवा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिंपली लिख देते हैं कि एंटर राइट ऑपरेटर, ठीक है, R I G H T, enter right operator, ठीक है। अब हम इसको प्रिंट करते हैं, टेन ट्वेंटी, ओ सॉरी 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 ऑपरेटर में हमें आ, नहीं कोई बात नहीं चलेगा। Enter value of B, B में हम ट्वेंटी डालते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑपरेटर में हमें प्लस माइनस मल्टीप्लाई और डिवाइड इन चारों इन चारों में से कोई भी एक डालना था, लेकिन हमने यहाँ पर कुछ और ही डाला है, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि आउटपुट क्या आता है। आउटपुट आ गया एंटर राइट ऑपरेटर से, यानी कि वो बता रहा है कि इसमें से कोई भी ऑपरेटर आपने नहीं डाला है तो कृपया करके अप, अपना सही ऑपरेटर डाल दीजिए, ठीक है। तो ऐसे ही स्विच और केस स्टेटमेंट का यूज़ है। सो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद।